नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम बनाएंगे मैक्रोनी की बहुत स्पेशल रेसिपी जो खाने में बहुत क्रंची लगती है, चाय के साथ या छोटी मोटी भूख के लिए। ये बहुत आसान है बनाना। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो ये मैंने ली है मैक्रोनी, जो पास्ता मैक्रोनी होती है वो ली है मैंने दो कटोरी। और इसको हम उबालेंगे। तो पहले तो एक पैन में हम पानी डाल देते हैं और जब हमारा पानी उबल जाएगा तब हम उसमें डाल देंगे अपनी मैक्रोनी। तो आपको जितनी लेना हो इसके लिए हमें माप की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसमें डाल दिया है मैंने एक चम्मच तेल और मुश्किल से दो मिनट लगते हैं इसको उबलने में। ये देखिए हम इसको चलाते जाएंगे ताकि ये नीचे ना लगे। और दो मिनट बाद हम इसको फिर से चेक कर लेते हैं। तो इसको हम हाथ से दबा कर देखेंगे। ये देखिए अगर इस तरह से टूट जाए मतलब हमारी मैक्रोनी उबल चुकी है। तो गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं हम और इसको एक छन्नी में छान लेंगे। पहले पूरा गर्म पानी निकाल देते हैं और फिर इसको अच्छे ठंडे पानी से धो लेंगे। तो हमें इसको बिल्कुल ठंडा कर लेना है। तो इस तरह से नल के नीचे या किसी टब में आप बिल्कुल ठंडे पानी से इसको अच्छी तरह से धो लीजिए ताकि इसका जो स्टार्च होगा वो भी निकल जाएगा और ये खिली खिली बनेंगी या एक दूसरे से चिपकेंगी नहीं। अगर आप गरम गरम छोड़ देंगे तो ये आपस में चिपक जाएंगी। तो इस तरह से हमने इसको धो लिया है और इसको एक प्लेट में निकाल कर रख देते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरह से पक चुकी हैं। जब तक इसका पानी निकलेगा तो थोड़ी देर मैंने रख दिया था यूं ही। और इसके बाद हम एक कपड़े में इस तरह से डाल लेंगे और इसको हल्के हाथ से, बहुत हल्के हाथ से हमें इसको प्रेस करना है ताकि इसका जो पानी होगा वो निकल जाएगा। या आप थोड़ी देर के लिए पंखे के नीचे भी रख सकते हैं इसको। तो मैंने इसको इस तरह कपड़े से बहुत हल्के हाथ से प्रेस करते हुए पोंछ लिया है टॉवल से। तो ये पूरी तरह से सूख चुकी हैं। तो इसको हम एक डाल लेते हैं एक प्लेट में। और कढ़ाई में तेल गर्म होने हमने पहले ही रख दिया था। तो आप चाहें तो थोड़ी थोड़ी करके सेक सकते हैं या पूरी डाल दीजिए। और कई बार होता है कि हम इसमें कई लोग कॉर्न स्टार्च यानी अरारोट ऐड करते हैं, मतलब इसमें अरारोट लपेट लेते हैं थोड़ा मैक्रोनी में, तो वो मैं स्किप कर रही हूँ। हम डायरेक्ट इसको तल लेंगे। तो बिल्कुल लो फ्लेम पर हमें तलना है इन्हें। तो आपको थोड़ी देर बाद लगेगा कि ये आपस में चिपक गई हैं, लेकिन घबराने की बात नहीं है। जब ये पूरी तरह से सिक जाएंगी तो क्रंची हो जाएंगी, तो ये अलग-अलग हो जाएंगी। और थोड़ा मैंने झरिया से भी इस तरह से फोड़ लेंगे, अलग-अलग कर लेंगे। तो ये हल्की गोल्डन ब्राउन हो गई हैं। गैस का फ्लेम कर देते हैं हम बंद और इनको हम निकाल लेते हैं अब।
एक प्लेट में इनको निकाल लिया है। ये मैक्रोनी में हल्का सा ये पाइप शेप की है तो हो सकता है इनमें थोड़ा सा तेल हो तो इस तरह से आप उनको प्लेट में निकाल कर थोड़ा तिरछा करके रख दीजिए तो जो भी तेल एक्स्ट्रा तेल होगा वो निकल जाएगा। तो दो मिनट बाद मैंने इसको दूसरी प्लेट में निकाल लिया है, जो एक्स्ट्रा तेल था उसका वो निकल चुका है और ये अभी भी गर्म है। तो हमें इसमें गर्म में ही मसाले मिलाने हैं ताकि अच्छे से चिपक जाएं। तो मसाले में मैंने लिया है मैगी मसाला। और मसालों में आपको जो पसंद हो आप वो ले सकते हैं। पाव भाजी मसाला डाल सकते हैं, चाट मसाला डाल सकते हैं, अमचूर पाउडर डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ सिर्फ मैगी मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ी सी डाली थी इसमें चाट मसाला। तो ये बहुत अच्छा स्नैक है हमारे चाय के साथ या छोटी मोटी भूख के लिए। तो ये देखिए, ये बहुत बहुत क्रंची बने हैं, बिल्कुल हाथ में हम इस तरह से तोड़ेंगे तो फटाक से टूट जाएंगे। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। हम इसको बच्चों के लंच लंच बॉक्स में भी यूज़ कर सकते हैं। सफ़र में जा रहे हैं तो इस तरह से तल के रख लीजिए, बना के रख लीजिए। तो आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को subscribe कीजिए और अपने अनुभव मेरे साथ share कीजिए।